Friends, welcome to Moms and Kids. Friends, आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ four layer Oreo choco balls. ये सुपर इजी है और सुपर टेस्टी है, हर एज ग्रुप को पसंद आने वाला है। तो आइए मैं बताती हूँ कि इसे हम कैसे बनाते हैं। इसके लिए लिया है हमने दो ओरियो के स्मॉल वाले पैकेट, ये स्ट्रॉबेरी फ्लेवर है और एक जो तीसरा है वो चॉकलेट फ्लेवर है। इसके हम साइड्स को अलग कर लेंगे और बीच के क्रीम के पार्ट को अलग कर लेंगे। ये इजीली निकल जाता है। ये देखिए, ऐसे ही हम अपने सारी क्रीम को निकाल लेंगे और बिस्किट के पार्ट को अलग कर लेंगे। अब मैंने ये चॉकलेट फ्लेवर लिया है, इसकी क्रीम को भी निकाल लेंगे। इसको हम एक अलग बोल में रखेंगे। बिस्किट्स को एक तरफ कर देना है और क्रीम को दो अलग-अलग जगह पे हमें रखना है। ये देखिए, ऐसे ही हम अपने सारे बिस्किट्स को अलग कर देंगे और क्रीम के पार्ट को अलग कर देंगे। ये हो चुका है। अब अपने बिस्किट्स के हम पाउडर कर लेंगे। इसका फाइन पाउडर कर लिया है। अब इसकी क्रीम को लेके एक डो का फॉर्म देंगे हम उसे और छोटे-छोटे बॉल्स इसकी बना लेंगे। जितने हमें स्ट्रॉबेरी के पार्ट्स करने हैं उतने ही हमें चॉकलेट फ्लेवर के भी पार्ट्स करने हैं। अब इसको थोड़ा सा फैला के, जैसे हम पराठा वगैरह स्टफ़ करते हैं वैसे ही हमें उसे फैला के अंदर उसके चॉकलेट फिलिंग को स्टफ़ कर देना है। सेम ऐसा ही प्रोसीजर कर, फॉलो करना है। ये देखिए, ये स्टफ़ हो जा रहा है। ये देखिए, ऐसे ही हम इसे फैला के उसके अंदर इसे स्टफ़ कर लेंगे और उसके बाद इसे बॉल बना लेंगे। ये देखिए, अब अपने बिस्किट का पाउडर लेना है, उसमें थोड़ा सा चॉकलेट सॉस डालनी है। आप चाहें तो गनाश या मिल्क मेड भी यूज़ कर सकते हैं, कंडेंस मिल्क। एक्चुअली हमें इसको एक डो का फॉर्म देना है। अब इसमें थोड़ा सा मिल्क डालेंगे, टू टू थ्री स्पून, और इसे एक डो का फॉर्म दे देंगे। ये देखिए, ये हो चुका है। अब इसके भी हम पार्ट्स कर लेंगे। जितने पार्ट्स हमने अपने क्रीम के किए हैं उतने ही हमें इसके भी करने हैं। अब इसको, इसके भी बॉल बना लेंगे। ये देखिए, इजीली बन जा रहा है। ऐसे ही हमें हमारी ये सारी बॉल्स रेडी हो जाएंगी।
ये ये मैंने दोबारा से इसे किया है क्योंकि उस टाइम स्टफिंग करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी क्योंकि वो नॉर्मल टेम्परेचर पे था। ये दोबारा मैंने इसे फ्रिज में रखा है तो ये इजीली हो जा रही है। इसे अगर आप फ्रिज में रख के करेंगे तो वो थोड़ा इजी हो जाएगा आपको बनाने में, इसलिए मैं आपको दोबारा ये करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, बहुत ईजी हो जा रहा है ये स्टफ़। ये अब हमारे सारी चीज़ें रेडी हो गई हैं। अब हम फिर से अपने ओरियो के बिस्किट के जो डो था उसको एक पराठे के फॉर्म में जैसे हम करते हैं और वैसे ही इसके अंदर स्टफ़ कर देंगे ऐसे अपने क्रीम को। ये देखिए, सेम ऐसा ही प्रोसीजर हमें फॉलो करना है और ऐसे ही अपनी सारी बॉल्स को हम रेडी कर लेंगे। ये हमारी सारी बॉल्स रेडी हो चुकी हैं। ये मैंने डार्क चॉकलेट और वाइट चॉकलेट दोनों को मेल्ट कर लिया है। आप चाहें तो इसे डबल बॉयलर की हेल्प से या माइक्रोवेव में थर्टी सेकेंड रख के भी कर सकते हैं। ये देखिए, इसके अंदर इसे डालेंगे, इसमें डिप करके हमें इसे निकाल लेना है ताकि उसके ऊपर एक अच्छी सी कोटिंग हो जाए। ये देखिए, ऐसे ही हम अपने वाइट चॉकलेट में भी करेंगे। वाइट चॉकलेट में एक्चुअली लेयर थोड़ी पतली आई थी तो मैंने उसे दो बार फॉलो किया है चॉकलेट में डिप करने का, ताकि वो एक अच्छी सी लेयर ऊपर आ जाए वाइट की। डार्क में ज़रूरत नहीं थी लेकिन वाइट में थोड़ा कम था तो मैंने इसे दोबारा से किया है। आप चाहें तो करें और चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, अभी नॉर्मल सेट हो गया है पूरा थोड़ी देर रखने के बाद, लेकिन नीचे की तरफ थोड़ी सी उसमें चॉकलेट लगी हुई है तो उसको मैं बॉल के लिए वैसे ही कट कर लूँगी ताकि ये अच्छी सी बॉल बन जाए। देखिए, जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसे निकाल लेंगे। ये देखिए, बॉल का फॉर्म आ गया है इसमें। ऐसे ही अपने डार्क चॉकलेट का भी कर लेंगे। जो भी बस एक्स्ट्रा पार्ट है उसे हमें निकाल देना है। ऐसे ही अपनी सारी चॉकलेट्स का कर लेंगे हम। ये नॉर्मल हो चुके हैं, सारे बॉल्स बन चुके हैं। अब वाइट के ऊपर डार्क चॉकलेट का से डेकोरेट कर देना है और डार्क चॉकलेट के डार्क बॉल्स के ऊपर वाइट से कर सकते हैं। आप चाहें तो किसी और तरह से भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो या जैसा भी आप पसंद करते हो। ये देखिए, अब सारे रेडी हो चुके हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और बच्चों को तो स्पेशली ये बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं।
ये देखिए, ये अंदर से स्टफिंग इसकी पूरी दिख रही है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, thanks for watching.